मदिप्रदीश की जबलपुर में अगामी विधानसभा चुनाव को लेकर जहां भाचपा और कॉंग्रेस ने होकार भर दी है तो वहीं तीसरे विकल्प के रूप में आमा आदमी पार्टी भी चुनाव को लेकर कोई कसर नहीं छोड रही है इसी कड़ी में जबलपुर के पनागर विधानसभा से आमा आदमी पार्टी ने पंकच पार्ठग के नेतरत्वों में चुनाव को लेकर होकार भरते हुए महारैली कायोचन किया जिसमें बड़ी संख्या में हातों में आमा आदमी पार्टी के कारेकरता रैली में शामिल पनागर विधानसभा के संभावित आमादमी पार्टी के प्रत्याशी पंकच पाठक में बताया कि आमादमी पार्टी ने मध्यप्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर हुकार भर दी है साथ ही मुख्यमंत्री के जरिवाल के जारी किये गए घोशना पत्र को लेकर कहा कि मधिप्रदेश में आमाद्मी पार्टी की सरकार आती है तो दस गैरंटी योशना आमनागरे को को दी जाएगी जिसमें शिक्षा, स्वास्थ, मुफ्त, बिजली, महिलाओ के लिए बसे फ्र संधिया वहीं अब जनता चाकरोग हो गई है उनके बहकावे में नहीं आएगी इसलिए जनता अब परिवर्तन चाहती है पीबीसी के लिए चबलपुर से रिशीरा चक की रिपोर्ट सवास्थ के लिए बूर्नित के लिए निकाली हुई है यह यजसे के के लिए गयरं Sag overweight यह बोले हुआ हुआ है के सबसे पहले है सिख्षा की गरंटी है कहा हम यहाँ पर अच्छसिहा देंगे और स्वास्त के लिए बोला हुआ है जिस प्रकार से दिल्ली और पंजाब में महला क्लेनिक बनाई हुई है बैसे ही यहां मंद्र प्रदेश में भी महला क्लेनिक बनाई जाएगी और स्वास्त की विवस्ता अच्छे से की जाएगी यात्रियों के लिए जो है बुजर्ग यात्र प्रकार से जो है हमारी दस गरंटिया है जो चाहे हम मर जाएंगे चाहे हम कड़ जाएंगे लेकिन यह दस गरंटिया हम लोग जो है यहां मत प्रदेश में लागू करके रहेंगे मैं पंकच पाठा आम आधी पार्टी से लोग सबस सचे हैं अपने आसपास की हर छोटी बड़ी खबर तेखने के लिए हमारे चैनल पुलिस बीरोक्रेट्स न्यूस को बेल आइकान दबा कर सब्सक्राइब करें जिससे आपको हर खबर समय से मिलती रहे अधिक जानकारी के लिए हमसे संपर्क करें हमारे कॉंटेक नंबर है 9039011886 एवं 9770229999